संतान का सुख की कामना करने वाले सभी लोगों को अहोई माता के व्रत की कथा ज़रूर सुननी चाहिए। अहोई माता के व्रत की कथा के अनुसार एक साहूकार था जिसके सात बेटे, सात बहुएं और एक बेटी थी। दिवाली के पहले कार्तिक की अष्टमी पर सातों बहुएं अपनी इकलौती ननद के साथ जंगल में मिट्टी खोद रही थीं। वहाँ स्याहू अर्थात सेई की मांद थी। मिट्टी खोदते समय ननद के हाथ से सेई का बच्चा मर जाता है। स्याहू माता बोलती हैं, मैं तेरी कोख बांधूंगी। तब ननद अपनी सातों भाभियों से बोली, तुमसे मेरे बदले अपनी कोख बंधवा लो। इस पे सभी ने इनकार कर दिया, परंतु छोटी भाभी सोच में पड़ गई। उसने कहा, यदि मैंने अपनी कोख ना बंधवाई तो सासू जी नाराज़ हो जाएंगी। ऐसा विचार कर ननद के बदले छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। इसके बाद उसके जो भी बच्चा होता, जो भी लड़का होता, वह सात दिन में मर जाता। इस पे उसने एक पंडित जी को अपने घर बुलाया और पूछा, मेरी सभी संतान सातवें दिन मर जाती हैं, कोई उपाय बताइए। पंडित जी ने उससे कहा, तुम सुरही गाय की पूजा करो। सुरही गाय स्याहू की सहेली है, वह तेरी कोख से तेरे बच्चे को जीवन दान दिलवा देगी। इसके बाद बहू प्रातः उठकर चुपचाप सुरही गाय के नीचे की सफाई आदि कराती। गौ माता बोली, आजकल कौन मेरी सेवा कर रहा है, सो आज मैं देखूंगी। गौ माता खूब सवेरे उठ गई। क्या देखती हैं कि साहूकार के छोटी बहू उनके नीचे की सफाई कर रही है। गौ माता उससे बोली, मैं तेरी सेवा से प्रसन्न हूँ, इच्छा अनुसार जो चाहे सो मांग ले। तब साहूकार की बहू बोली कि स्याहू माता तुम्हारी सहेली हैं, उन्होंने मेरी कोख बांध रखी है, सो मेरी कोख खुलवा दो। गौ माता ने कहा, अच्छा। अब तो गौ माता समुद्र पार अपनी सहेली के पास उसको लेकर चली। रास्ते में बहुत तेज़ धूप थी, सो वे दोनों पेड़ के नीचे बैठ गईं। गरुड़ पंखनी का बच्चा भी वहीं था। सांप उसको डसने लगा। तब साहूकार की बहू ने सांप को मार डाला और उस बच्चे को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ पंखनी आई, जो वहाँ खून पड़ा देखकर साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। तब साहूकारनी बोली, मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, बल्कि सांप से तेरे बच्चे को डसने से बचाया है। मैंने तो उससे तेरे बच्चे की रक्षा की है। यह सुनकर गरुड़ पंखनी बोली, मांग, तू क्या मांगती है? वह बोली, सात समुद्र पार स्याऊ माता के पास पहुंचा दो। गरुड़ पंखनी ने उन दोनों को अपनी पीठ पर बैठाकर स्याऊ माता के पास पहुंचा दिया। स्याऊ माता उन्हें देखकर बोली, बहन बहुत दिनों में आई। स्याऊ माता बोली, मेरे सर में जुए हो गई हैं, इन्हें निकाल दो। इस पर सुरही के कहने पर साहूकार की बहू ने सिलाई से स्याऊ माता के सभी जुए निकाल दिए। इस पर स्याऊ माता प्रसन्न हो गई। उन्होंने बोला, तुमने मेरे सर में बहुत सिलाई डाली है, इसलिए तुम्हें सात बेटे और बहुएं होंगी। इस पर वह बोली कि मुझे तो कोई भी बेटा नहीं है, सात बेटे कहाँ से होंगे? स्याऊ माता बोली, वचन दिया है, वचन से फिरूँ तो धोबी की कुंड की ककरी हूँ। इस पर साहूकार की बहू बोली, मेरी कोख तो तुम्हारे पास ही बंद पड़ी है। यह सुनकर स्याऊ माता बोली, तुमने आज मुझे ठग लिया है, वैसे तो मैं तुम्हारी कोख नहीं खोलती, परंतु अब इसे खोलना पड़ेगा। जा तू घर जा, तेरे सात बेटे सात बहुएं मिलेंगी, तू जाकर उजमन करना, सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई करियो। वहाँ लौटकर घर आई, देखा सात बेटे सात बहुएं बैठे हैं, खुश हो गई। उसने सात अहोई बनाई, सात उजमन किए, सात कढ़ाई की। रात्रि के समय जेठानियाँ आपस में कहने लगीं, जल्दी जल्दी नहाकर पूजा कर लो, कहीं छोटी बच्चों को याद करके रोने न लगे। थोड़ी देर में उन्होंने अपने बच्चों से कहा, जाओ जाके चाची के घर जाके देख आओ, आज भी अभी तक रोई क्यों नहीं। बच्चों ने जाकर देखा कि चाची कुछ मार रही हैं, खूब उजमन हो रहा है। यह सुनते ही जेठानियाँ दौड़ी दौड़ी उसके घर गईं। जाकर कहने लगी, तूने कोख कैसे छुड़ाई? वह बोली, तुमने तो कोख बंधाई नहीं, सो मैंने कोख खोल दी है। स्याऊ माता ने कृपा की है, मेरी कोख खोली है, उसी प्रकार हमारी भी खोली हो रखना। कहने वाले सुनने वाले सबको सपरिवार कोख खोल देना। हे स्याऊ माता, सभी के बच्चों की रक्षा करना। इस प्रकार से सभी ने कहा और यहीं अहोई अष्टमी व्रत की कथा समाप्त होती है। इस कथा को सुनने से आपके बच्चों का सुख सौभाग्य में सदैव वृद्धि हो। जय बोलो अहोई माता की जय।